तो आज हम आपको जानकारी देंगे कि अरहर खेती कैसे करें, इसकी देखभाल कैसे करें, जो किसानों को जानकारी होना बेहद ज़रूरी है।
दलहनी फसलों में अरहर का विशेष स्थान होता है। अरहर की दाल में लगभग 20 से 21 प्रतिशत तक प्रोटीन पाई जाती है। लिहाजा इसकी बाजार में काफ़ी ज़्यादा मांग होती है। ऐसे में किसान अरहर की खेती कर अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि फसल की उचित देखभाल की जाए। अरहर की खेती के लिए बलुई दोमट एवं दोमट भूमि अच्छी होती है, परंतु इसकी खेती हर प्रकार की भूमि में की जा सकती है। इस बात का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए कि वहाँ जल निकासी का उचित प्रबंध हो।
हमारे झारखंड में आज आप देख ही रहे कि जलवायु परिवर्तन के चलते जहाँ मध्यम और ऊँची ज़मीन पे धान की खेती अगर करते हैं तो काफ़ी नुकसान होता है, इसमें लागत भी काफ़ी आता है। लेकिन इस इसके लिए हमारे आज के समय में अरहर जैसी फसल जो है बहुत उपयुक्त होती है, चाहे वो एकल रूप में लगाया गया हो, चाहे वो उसकी मिश्रित खेती की गई हो। अरहर की फसल बहुत आसानी से हो जाती है, इसकी देखभाल करना भी बहुत आसान है धान की अपेक्षा में। और इसमें दो तीन मुख्य बातों का ख्याल रखना पड़ता है बुआई से लेकर के आपको कटाई तक। इसमें अरहर की फसल में मुख्य बातें ध्यान देने योग्य ये है कि जब अरहर की फसल के लिए आप किसान भाई उपयुक्त किस्मों का चुनाव करें जो कि उत्पादन क्षमता जिसकी अधिक हो और जिसमें रोग रोधी क्षमता हो, और इस तरह के उपयुक्त किस्म को आप चुनाव करके अपने ऊँचे ज़मीन या मध्यम ज़मीन में आप आसानी से इसकी खेती कर सकते हैं, एकल रूप में या इंटरक्रॉपिंग जिसको अंतर्वर्ती फसल होते हैं, इसी तरह से आप कर सकते हैं। मुख्य बातें ये है इसमें देखभाल में कि जब आप अरहर की बीज बोते हैं तो उसको बीज को पूरी तरह शोधित करके फूफंदनाशी, कीटनाशी और कल्चर से, राइजोबियम कल्चर से शोधित करके लगाए ताकि आपके जो पौधे जन्मे वो स्वस्थ हो। और इसकी बुआई जो है आप कोशिश करें कि एक कतार में बोएँ और इसकी जो है जो दूरी होती है पौधे की पौधी और कतार से कतार की दूरी, ये लगभग पौधे के पौधे से दूरी 30 सेंटीमीटर की रहती है, 20 से 25-30 सेंटीमीटर की रहती है, और कतार से कतार की दूरी रहती है आपको आधे मीटर से लेकर के 40 सेंटीमीटर तक। और इसमें जो है आपको बुआई की जो गहराई है ये आपको 5 सेंटीमीटर से अधिक गहराई पे इसको नहीं डालना चाहिए और ना ही इसको सतह पे रखना चाहिए, इससे कि आपको जो जन्म जो अरहर के बीजों का जन्म होता है उसमें असर हो डालता है अगर आप ज़्यादा गहराई पे दे दें या सतह पे इसको दे दें। ये बात आपको ख्याल रखनी होगी।